संघ Arthropoda अथवा phylum Arthropoda के बारे में आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी आपको बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए सबसे पहले Arthropoda शब्द का अर्थ समझ लेते हैं। तो Arthropoda में आर्थ्रोस का मतलब है ज्वाइंटेड अर्थात जोड़ीदार या संधियुक्त कह लीजिए, और पोडास का अर्थ है फूट अर्थात पाद या पैर। इस प्रकार से Arthropoda शब्द का अर्थ हुआ जोड़दार पाद अथवा खंड युक्त उपांग या संधियुक्त उपांग। मतलब इस संघ के जंतुओं में जोड़ युक्त पैर पाए जाते हैं अथवा पैरों में खंड होते हैं जो आपस में जुड़कर उपांग या पैर बनाते हैं। संघ Arthropoda जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है। बड़ा इसलिए क्योंकि जंतु जगत की लगभग 90% जातियां इसी संघ में पाई जाती हैं। कितने? 90% जातियां इसी संघ में पाई जाती हैं, इसीलिए जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कहा जाता है। पेरीपेटस एनिलिडा और संघ Arthropoda के बीच की संयोजी कड़ी है, कनेक्टिंग लिंक होती है। कौन सी? पेरीपेटस। ये क्वेश्चन बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया है, इसको ध्यान से पॉइंट को याद रखेंगे। जो पेरीपेटस है ये एनिलिडा और Arthropoda के बीच की संयोजी कड़ी है। चलिए आगे बढ़ने से पहले इस जंतु के बारे में चित्र सहित पूरी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो पेरीपेटस संघ Arthropoda का एक जंतु है, Arthropoda का, और उपसंघ ओनाइकोफोरा के अंतर्गत आता है। और पेरीपेटस में एनिलिडा व Arthropoda दोनों संघों के लक्षण पाए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इस जंतु के शरीर में कुछ लक्षण एनिलिडा के और कुछ लक्षण Arthropoda के पाए जाते हैं, इसीलिए इसको एनिलिडा व Arthropoda संघ को जोड़ने वाली कड़ी कहते हैं, कनेक्टिंग लिंक कहा जाता है। यदि पूछा जाए संघ Arthropoda और एनिलिडा को जोड़ने वाली कड़ी कौन सी है, कनेक्टिंग लिंक कौन सी है, तो बताएंगे पेरीपेटस है। इससे पता चलता है कि Arthropoda संघ का विकास एनिलिडा से हुआ है, यानी ये जो दोनों के बीच की कड़ी है, तो इससे क्या पता चलता है कि Arthropoda संघ का जो विकास हुआ है वो एनिलिडा से ही हुआ है। और पेरीपेटस कैटरपिलर के समान प्राणी है, कैटरपिलर जैसे होते हैं बिल्कुल उसी जैसा दिखता है। और इसका शरीर कृमियों के समान, जैसे कृमि होते हैं, वॉर्म्स होते हैं, वैसे ही बेलनाकार होता है। और त्वचा पर झुर्रियों के समान अनुप्रस्थ खाइयां दिखाई देती हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। त्वचा पर झुर्रियों के समान अनुप्रस्थ खाइयां दिखाई देती हैं। और इसके पाद जो होते हैं, उपांग जो अपेंडेज होते हैं, एनिलिडा के पार्श्व पादों या पैरापोडिया के समान होते हैं, यानी इसके पाद एनिलिडा के जो पैरापोडिया होते हैं बिल्कुल उसी जैसे होते हैं, छोटे होते हैं, मोटे उभारों के रूप में पाए जाते हैं। पेरीपेटस में जो श्वसन होता है वो ट्रकिया के द्वारा होता है। रिस्पायरेशन कैसे होता है? ट्रकिया के द्वारा होता है। और उत्सर्जन नेफ्रीडिया के द्वारा होता है, नेफ्रीडिया के द्वारा एक्सक्रीशन होता है। और ये जंतु एक लिंगी होता है। एक लिंगी यानी नर और मादा अलग अलग जंतु शरीर में पाए जाते हैं। और जरायुज प्राणी है, जरायुज प्राणी ऐसे प्राणी होते हैं जो बच्चों को जन्म देते हैं, उन्हें जरायुज प्राणी कहा जाता है। अगर इसकी संरचना की बात करें तो संरचना में इसके सिर पर दो एंटेनी पाए जाते हैं मोटे से, और ओरल पैपली भी होते हैं और आई होती हैं। लेग्स आपको बता ही चुके हैं लेग्स कैसे होते हैं, इसकी टांगे कैसी होती हैं, छोटी और मोटी मोटी सी होती हैं और उन पे नाखून भी पाए जाते हैं। मतलब ये हुआ कि शरीर पर छोटे ठूंठे जैसे, जैसे ठूंठ होता है, ठूंठ नुमा नखर युक्त चलन पाद उपस्थित होते हैं। ठूंठ जैसे होते हैं, नखर युक्त यानी नाखून भी पाए जाते हैं, ऐसे चलन पाद होते हैं। चलिए इस संघ के कुछ प्रमुख लक्षणों को समझा देते हैं, यानी जनरल कैरेक्टर्स आप phylum Arthropoda के बारे में समझ लेते हैं। तो पहला है, इस संघ के जंतुओं का शरीर द्विपार्श्व सममित तथा त्रिस्तरीय और खंडों में बटा होता है। मतलब द्विपार्श्व सममित होता है, त्रिस्तरीय होता है और खंडों में बटा होता है। इस पॉइंट में जो द्विपार्श्व सममित है, द्विपार्श्व सममित का अर्थ है इन जंतुओं के शरीर को ठीक बीचों बीच से काटने पर दोनों भाग समान आते हैं, लेकिन त्रिज्याओं से अगर काटा जाता है तो समान नहीं आते हैं, तो द्विपार्श्व सममित कहा जाता है। यानी द्विपार्श्व सममित को अंग्रेजी में बायलेटरली सिमेट्रिकल कहते हैं। तो जब जंतु को ठीक बीचों बीच से काटने पर दोनों अर्धांश भाग समान आते हैं, समान होते हैं, तो उसे ही द्विपार्श्व सममित कहा जाता है। फिर इसी पॉइंट में एक वर्ड है त्रिस्तरीय, तो अंग्रेजी में त्रिस्तरीय को ट्रिप्लोब्लास्टिक कहा जाता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक। और त्रिस्तरीय का अर्थ होता है कि जब जंतुओं का शरीर तीन स्तरों का बना होता है, तीन स्तर कौन कौन से? एक्टोडर्म, मीसोडर्म, एंडोडर्म से बना होता है, तो उसे त्रिस्तरीय कहा जाता है। ये तीनों जननिक स्तर होते हैं, मतलब जब तीनों जननिक स्तरों से मिलकर शरीर बनता है तो उसे ही त्रिस्तरीय कहते हैं। और इसी पॉइंट में लास्ट में है खंडों में बटा होता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जंतु मेटामेरिकली सेगमेंटेड होते हैं, इनकी बॉडी कैसी होती है? मेटामेरिकली सेगमेंटेड होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, ये जंतु प्रोटोस्टोमी तथा यूसिलोमेट होते हैं। इस पॉइंट में प्रोटोस्टोमी का मतलब है एम्ब्रियो डेवलपमेंट में गैस्ट्रुलेशन के दौरान, जब गैस्ट्रुलेशन होता है उस दौरान पहले भ्रूण की मुंह बनता है, जो भ्रूण का होता है वो माउथ बनता है, मुंह बनता है, गुदा बाद में बनती है। प्रोटो का मतलब फर्स्ट और स्ट्रोमा का मतलब है माउथ, इसीलिए पहले मुंह बनता है और बाद में गुदा बनती है। तो प्रोटोस्टोमी को हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जिन जंतुओं में भ्रूणीय विकास के दौरान पहले ब्लास्टोपोर बनता है उन्हें ही प्रोटोस्टोमी कहा जाता है, और ब्लास्टोपोर का मतलब होता है पहले मुख बनता है। तो इसी पॉइंट में दूसरा वर्ड है यूसिलोमेट। इसका अर्थ होता है ऐसे जंतु जिनमें वास्तविक देह गुहा पाई जाती है, वास्तविक देह गुहा, उन्हें ही यूसिलोमेट कहा जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इन जंतुओं का शरीर बाहर से मोटे दृढ़ काइटिन से बने बाह्य कंकाल से ढका होता है। मतलब इनके शरीर पर कड़ी काइटिन का बना बाहरी कंकाल होता है, या हम कह सकते हैं कि इनका शरीर काइटिन से बने मजबूत बाह्य कंकाल में बंद रहता है। और समय समय पर बाह्य कंकाल का जो खोल होता है वो ये शरीर से उतार कर फेंक देते हैं। इस क्रिया को त्वक मोचन अथवा मॉल्टिंग कहा जाता है। यानी इनका खोल जो बाहरी होता है वो समय समय पर उतर जाता है, पुराना होने पर नया आ जाता है। इस क्रिया को मॉल्टिंग कहा जाता है। यानी बाहरी कंकाल को कुछ समय बाद में ये उतार देते हैं और नए कंकाल इनके शरीर पर बन जाते हैं। इसी क्रिया को मॉल्टिंग कहते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इनका शरीर सिर, वक्ष तथा उदर में बटा होता है। अर्थात इनकी जो बॉडी है वो हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में डिवाइडेड होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, प्रत्येक खंड पर संधि युक्त उपांग पाए जाते हैं। मतलब इन जंतुओं का जो शरीर होता है वो खंड युक्त होता है और हर एक खंड में एक एक जोड़ी बहुखंडीय उपांग पाए जाते हैं। अब बहुखंडीय उपांग का मतलब है जो उपांग होते हैं उसमें भी बहुत सारे खंड होते हैं, संधियुक्त उपांग होते हैं। अर्थात उपांग या पैरों में कई खंड होते हैं अथवा कई जोड़ होते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इनकी बॉडी कैविटी अथवा देह गुहा को हीमोसील कहते हैं, जिसमें हीमोलिम्फ भरा रहता है। अभी मैंने दूसरे पॉइंट में आपको बताया था कि इनमें वास्तविक देह गुहा पाई जाती है और उसी देह गुहा को हीमोसील कहा जाता है। हीमोसील जिसमें हीमोलिम्फ भरा होता है। हीमोसील को रुधिर गुहा भी कह सकते हैं और हीमोलिम्फ जो है उसको रुधिर अथवा ब्लड भी आप कह सकते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इन जंतुओं में श्वसन अंग विभिन्न प्रकार के होते हैं। विभिन्न प्रकार यानी कई प्रकार के होते हैं। जैसे जलीय जंतु हैं तो उसमें क्लोम, स्थलीय जंतु हैं तो ट्रेकिया अथवा बुकलंग्स होते हैं। मतलब अलग अलग जंतुओं में अलग अलग तरह के, के श्वसन अंग पाए जाते हैं। जैसे जो जल में रहते हैं तो क्लोम अथवा गिल्स के द्वारा श्वसन करते हैं, यदि स्थल पर रहते हैं तो ट्रैकिया अथवा बुक लंग्स के द्वारा श्वसन करते हैं। कुछ जंतुओं में शरीर की सतह से भी श्वसन होता है, यानी कुछ ऐसे भी जंतु पाए जाते हैं जिनमें शरीर की सतह से भी रेस्पायरेशन हो जाता है, मतलब कुछ Arthropoda में रेस्पायरेशन बॉडी सरफेस से भी होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, रुधिर परिसंचरण तंत्र खुले प्रकार या ओपन टाइप का होता है, अर्थात इनमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि रुधिर निश्चित वाहिनियों में नहीं बहता है, कोशिकाएं अथवा कैपिलरीज एब्सेंस होती हैं, अनुपस्थित होती हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इन जंतुओं में उत्सर्जन अथवा एक्सक्रीशन विभिन्न प्रकार के अंगों के द्वारा होता है, यानी अलग-अलग जंतुओं में अलग-अलग प्रकार के उत्सर्जी अंग पाए जाते हैं, जैसे मैलपीघी नलिकाएं, ग्रीन ग्रंथियां। Arthropoda संघ में जो अलग-अलग प्रकार के जंतु पाए जाते हैं उनमें अलग-अलग अंगों के द्वारा उत्सर्जन होता है, जैसे कुछ में मैलपीघी नलिकाओं के द्वारा होता है, कुछ में ग्रीन ग्रंथियां होती हैं उनके द्वारा उत्सर्जन होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र अथवा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में नर्व रिंग और नर्व कार्ड पाई जाती है। और ये जो नर्व कार्ड होती है ये सेगमेंटेड गैंग्लिया के रूप में होते हैं, सेगमेंटेड गैंग्लिया के रूप में, जिससे नर्व निकली रहती हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इन जंतुओं के सिर पर एक जोड़ी संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं, मतलब इन जंतुओं में एक जोड़ी कंपाउंड आई पाई जाती है, one pair of compound eye पाई जाती हैं। तो कंपाउंड आई बहुत से विजुअल एलिमेंट की बनी होती हैं जिन्हें नेत्रांशक कहा जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, ये जंतु एक लिंगी होते हैं अथवा यूनिसेक्सुअल होते हैं, इनमें लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। तो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म पाई जाती है इनमें, अर्थात नर और मादा को अलग-अलग जंतुओं के रूप में पहचाना जा सकता है, क्योंकि नर व मादा जननांग जो होते हैं वो अलग-अलग जंतु शरीर में होते हैं, इसीलिए कहा गया है कि ये जंतु एक लिंगी होते हैं या यूनिसेक्सुअल होते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, ये जंतु अंडज होते हैं, मतलब ये जंतु अंडे देते हैं, बच्चे नहीं देते हैं। Phylum Arthropoda के एग्जाम्पल्स को समझ लेते हैं, यानी Arthropoda संघ में मुख्य रूप से कॉकरोच, तिलचट्टा, झींगा मछली अथवा प्राण, केकड़ा अथवा क्रैब, कनखजूरा अथवा सेंटीपीड, बिच्छू अथवा स्कॉर्पियन, मकड़ी अथवा स्पाइडर, मक्खी, मच्छर, तितली, मधुमक्खी आदि प्रमुख जंतु आते हैं। इन सभी जंतुओं की संरचना, इनकी पूरी जानकारी को बताने से पहले संघ Arthropoda का वर्गीकरण अर्थात क्लासिफिकेशन ऑफ Arthropoda को समझ लेते हैं। तो शरीर विभाजन तथा कुछ उपांगों की प्रेजेंस व एब्सेंस के आधार पर संघ Arthropoda को तीन उपसंघों में बांटा गया है। पहला उपसंघ है ट्राइलोबाइटोमोर्फा, दूसरा उपसंघ है कैलिसेरेटा और तीसरा उपसंघ है मैंडिबुलेटा अथवा एंट्रेनेटा। तो जो इसमें से दूसरा वाला है कैलिसिरेटा, इसको दो वर्गों में बांटा गया है। मीरोस्टोमेटा, इसमें जैसे लिम्यूलस आता है। वर्ग एरेक्नाइडा, जैसे बिच्छू है, मकड़ी है, एक्सोडीज है, ये सभी जंतु आते हैं। तो कुल मिलाकर के जो कैलिसेरेटा है इसको दो वर्गों में बांटा गया है, मीरोस्टोमेटा और एरेक्नाइडा। फिर जो उपसंघ मैंडोबुलेटा है इसको कई वर्गों में बांटा गया है। पहला है क्रस्टेसिया, जिसमें क्रेफिश, केकड़ा, झींगा आदि आते हैं। दूसरा है वर्ग इंसेक्टा, जिसके अंतर्गत काकरोच, मक्खी, मच्छर, टिड्डा, पतंगा, मौत, रजत मीन आदि इंसेक्ट आते हैं। और तीसरा है डिप्लोपोडा, जिसके अंतर्गत स्पायरोबोलस, जूलस आदि जंतु आते हैं। फिर वर्ग काइलोपोडा, इसके अंतर्गत खनखजूरा अथवा सेंटीपीड वगैरह आते हैं। वर्ग सिम्फाइला, इसके अंतर्गत स्कूटी जरेला आता है। और वर्ग पोरोपोडा के अंतर्गत पारोपस आता है। तो इस प्रकार से संघ Arthropoda को तीन उपसंघों में बांटा गया और उनमें वर्ग अलग अलग किए गए हैं। चलिए अब संघ Arthropoda के उपसंघ मैंडिबुलेटा जो है, इस उपसंघ में वर्ग जो क्रस्टेसिया है, वर्ग क्रस्टेसिया में कई सारे लार्वा फॉर्म्स पाए जाते हैं, उनके नाम बता देते हैं। तो क्रस्टेसिया के विभिन्न लार्वीय रूप को देख लेते हैं। तो पहला है नेप्लियस लार्वा। पहला कौन सा लार्वा है? नेप्लियस लार्वा। दूसरा है मेटानेप्लियस लार्वा। तीसरा है प्रोटोजाइवा या प्रोटोजाइया लार्वा। फिर है जॉइया लार्वा। फिर नेक्स्ट है मेगालोपा लार्वा। नेक्स्ट है ग्लोकोथी लार्वा। फिर next schizopod larva, mysis larva, Cypris larva, Elima larva और लास्ट है फाइलोसोमा लार्वा। चलिए इन सभी लार्वा फॉर्म को चित्र सही समझा देते हैं। पहला है नेपेलियस लार्वा। जैसा कि आप लोग चित्र में देख रहे हैं, ये नेपेलियस लार्वा है और यह अधिकतम समुद्री क्रस्टेशियाई में पाए जाने वाला सरलतम और सामान्यतम लार्वा होता है। यह सबसे प्रारंभिक लार्वा अवस्था होती है। जो नेपेलियस लार्वा अवस्था है, यह सबसे पहले वाली लार्वा अवस्था होती है और यह छोटा व स्वतंत्र होता है, फ्री होता है। इनमें तीन अस्पष्ट भाग होते हैं। एक मध्यवर्ती नेत्र होता है या आंख होता है या आई होती है, तथा तीन जोड़ी उपांग होते हैं, यानी तीन जोड़ी अपेंडेज पाए जाते हैं, जिनमें से एक एंटीन्यूल होता है। एंटीन्यूल संतुलनकारी अंग होता है। द्विशाखी एंटीना होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। एक एंटीन्यूल है संतुलनकारी अंग और द्विशाखी एंटीना है, और प्रचलन अंग तथा मैंडिबल्स भी पाए जाते हैं, मैंडिबल्स भी होते हैं। और आपको बता दें, ब्रैंकियोपोड प्राणियों में जो ब्रैंकियोपोड प्राणी होते हैं उनमें नेपिलियस लार्वा सीधा वयस्क में परिवर्तित हो जाता है, लेकिन अन्य में या मध्यवर्ती लार्वा अवस्थाओं कौन कौन सी, मेटानेप्लियस, प्रोटोजोइया, जोइया तथा माइसिस से गुजरता हुआ जाता है। तो अब दूसरा है मेटानेप्लियस लार्वा। जो मेटानेप्लियस लार्वा है, ये जो आप चित्र देख रहे हैं, ये मेटानेप्लियस लार्वा का चित्र है। और नेपलियस में वृद्धि तथा निर्मोचन के बाद मेटानेप्लियस लार्वा का निर्माण होता है। यानी जो पहला वाला मैंने बताया था नेपेलियस लार्वा, उसी में वृद्धि हो जाती है, उसका निर्मोचन हो जाता है, तो वही जाकर के क्या बन जाता है, मेटानेप्लियस लार्वा बन जाता है। इनका शरीर एक अग्र चौड़े शिरोवक्ष या कह लीजिए कि सिफेलोथोरेक्स तथा लंबे उदर या लंबे एब्डोमेन में बटा हुआ होता है। उदर का जो अंत होता है, अंत एक जोड़ी पुच्छीय कांटों में होता है और इनमें तीन जोड़ी उपांगों के अतिरिक्त, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, इनमें तीन जोड़ी उपांग होते हैं और तीन जोड़ी उपांगों के अतिरिक्त चार जोड़ी उपांगों के अवशेष भी पाए जाते हैं, जिनमें दो जोड़ी मैक्सिली और दो जोड़ी मैक्सिली पीट्स उपस्थित होते हैं। कुछ डेकापोड में मेटानेप्लियस लार्वा से जीवन चक्र आरंभ होता है। चलिए फिर अगले पर आते हैं। अगला है प्रोटोजोइया लार्वा। जो प्रोटोजोइया लार्वा है, ये जो मैं चित्र दिखा रहा हूँ, ये प्रोटोजोइया लार्वा का है और इसका शरीर एक चौड़े समखंड शिरोवक्ष तथा पतले उदर में बटा हुआ है। शिरोवक्ष और पतले उदर में बटा हुआ है। शिरोवक्ष एक छोटे पृष्ठवर्म द्वारा ढका होता है या कैरापेस द्वारा ढका होता है और उदर अखंड तथा उपांग विहीन होते हैं, जिसके अंतिम सिरे पर एक द्विशाखी पुच्छखंड पाया जाता है या टेल्सन पाया जाता है। इनमें एक मध्यवर्ती नेत्र होता है, एक बीच में नेत्र होता है। सात जोड़ी उपांग उपस्थित होते हैं। एंटेनी होते हैं, वो भी द्विखंडी होते हैं। एंटेन्यूल संधियों से निर्मित होते हैं, यानी एंटेन्यूल भी होते हैं। मैंडिबल्स भी उपस्थित होते हैं। फिर अगला लार्वा है जोइया लार्वा। तो जोइया में एक चौड़ा शिरोवक्ष तथा एक वक्रित उदर पाया जाता है। जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, एक चौड़ा शिरोवक्ष होता है या सिफेलोथोरेक्स होता है और एक वक्रित उदर या वक्रित एब्डोमेन पाया जाता है और उदर के अंत में द्विशाखी पुच्छ दंड पाया जाता है, फॉर्क टेल्सन्स उपस्थित होता है। और पृष्ठवर्म में एक मध्य पृष्ठीय कंटक यानी मीडियन डॉर्सल स्पाइन और दूसरा मीडियन रोस्ट्रम पाया जाता है और दो पार्श्वीय कंटक या लेटरल स्पाइन्स भी पाए जाते हैं। जोइया में उपांगों के साथ वक्षीय उपांगों के अवशेष भी दिखाई देते हैं और इनमें एक जोड़ी बड़े चलायमान नेत्र भी पाए जाते हैं। फिर अगला लार्वा है मेगालोपा लार्वा। तो वास्तविक केकड़ों में जोइया लार्वा कायांतरण करके मेगालोपा लार्वा में बदल जाता है। जो जोइया लार्वा है उसमें कायांतरण हो जाता है, काया का अंतरण हो जाता है तो वो मेगालोपा लार्वा में बदल जाता है और यह वयस्क के समान होता है तथा सभी तेरह जोड़ी उपांग इसमें होते हैं। छह जोड़ी प्लवपाद युक्त उदर शिरोवक्ष के साथ सीधी रेखा से जुड़े रहते हैं। फिर अगला है ग्लोकोथी लार्वा। तो ग्लोकोथी लार्वा हर्मिट क्रैब में पाया जाता है, हर्मिट क्रैब में, और इसकी संरचना मेगालोपा के समान होती है, बिल्कुल मेगालोपा जैसी ही होती है। इसमें उदर व प्लवपाद भी पाए जाते हैं। फिर अगला है साइजोपोड लार्वा। तो कुछ क्रस्टेशियाई लोबस्टर जो होते हैं इनमें अंडोत्पत्ति के पश्चात साइजोपोड लार्वा का निर्माण होता है, जिसमें वक्षीय उपांगों में पहले तीन जोड़ी चीलेट उपांग होते हैं। फिर नेक्स्ट है माइसिस लार्वा। तो जैसा कि आप लोगों को चित्र में दिख रहा है, ये माइसिस लार्वा का चित्र है। और कुछ जो डेकापोड होते हैं जैसे पेनियस, इसमें जोइया परिवर्तित होकर के माइसिस लार्वा में बदल जाता है और यह वयस्क माइसिस के समान होता है। इसमें तेरह जोड़ी उपांग होते हैं और पांच द्विशाखित पश्च पश्चीय उपांग पाए जाते हैं। उदर में पांच जोड़ी द्विशाखित प्लवपाद और एक जोड़ी पश्चपाद पाए जाते हैं, यानी यूरोपॉड्स पाए जाते हैं। और पुच्छ खंड भी होता है, यानी टेल्सन्स भी पाया जाता है। और कुछ लोबस्टरों का जीवन चक्र माइसिस अवस्था से प्रारंभ होता है। फिर अगला लार्वा है साइप्रिस लार्वा। जो आप चित्र देख रहे हैं ये साइप्रिस लार्वा का चित्र है। और कुछ क्रस्टेशियाई जो होते हैं जैसे लिपास है या सेक्युलाइना है, में इनमें जो नेपेलियस लार्वा होता है वो साइप्रिस लार्वा में बदल जाता है। नेपेलियस लार्वा किसमें बदल जाता है? साइप्रिस लार्वा में बदल जाता है। और इसका संपूर्ण शरीर एक द्विपाटित कवच के अंदर पाया जाता है, यानी इसके संपूर्ण शरीर पर एक कवच पाया जाता है। और इसकी रूपांतरित एंटीन्यूल पर सीमेंट ग्रंथियां पाई जाती हैं। एंटीन्यूल पर सीमेंट ग्रंथियां। इसमें एक संयुक्त नेत्र होता है और सभी शिरोवक्षीय उपांग भी पाए जाते हैं। और आपको बता दें कि इसके उदर में से चार से पांच खंड होते हैं, उदर में चार या पांच खंड पाए जाते हैं। फिर अगला लार्वा है एलाइमा लार्वा। जो एलाइमा लार्वा है यह आपको चित्र में दिख रहा है, इसे ही एलाइमा लार्वा कहते हैं। और स्क्यूला में जोइया रूपांतरित होकर एलाइमा लार्वा बनाता है। इसका शरीर पतला, कचाभ और पारदर्शी होता है। इसमें सिर के सभी उपांग होते हैं, परंतु वक्षीय उपांगों में केवल प्रथम दो ही उपस्थित होते हैं और उदर छह खंडीय होता है, यानी उदर में छह खंड पाए जाते हैं। फिर अगला लार्वा है फाइलेसोमा लार्वा। तो यह बड़े आकार का चपटा पत्ती के समान कोमल और कचाभ होता है। पत्ती के समान कोमल होता है, चपटा होता है और इसे कांच क्रैब भी कहा जाता है या ग्लास क्रैब भी कहा जाता है। कांच क्रैब या ग्लास क्रैब कहते हैं। इसका शरीर तीन भागों, सिर, पारदर्शी वक्ष और उदर में बटा होता है। यानी शरीर सिर, वक्ष और उदर में बटा हुआ होता है। नेत्र सवृंत होते हैं तथा संयुक्त होते हैं, यानी नेत्रों में वृंत भी होते हैं और संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं, कंपाउंड आई पाई जाती हैं। छह जोड़े वक्षीय उपांगों में से प्रथम जोड़ी मैक्सिलिपीड्स अवशेषी, द्वितीय जोड़ी एक शाखी और तृतीय जोड़ी सुनिर्मित एवं द्विशाखित होते हैं। अब इस संघ के जंतुओं की संरचना को समझा देते हैं। तो पहला जंतु है तिलचट्टा। जो तिलचट्टा है इसको कॉकरोच कहा जाता है। यह रसोई, बंद नालों, पाखानों, किराने या गल्ले, गुड़ की दुकानों या अन्य गर्म गंदे स्थानों पर पाए जाने वाले रात्रिचर जंतु होते हैं। कैसे हैं? रात्रिचर जंतु होते हैं। इनका शरीर कत्थई रंग का होता है और लगभग में चार सेंटीमीटर लंबा होता है और यदि चौड़ाई की बात की जाए तो एक से दो सेंटीमीटर चौड़ा होता है। सिर, वक्ष व उदर में इनका शरीर बटा होता है। सिर पर दो संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं। एक जोड़ी श्रृंगिकाएं तथा मुखांग होते हैं। वक्ष से तीन जोड़ी टांगे तथा दो जोड़ी पंख निकले रहते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। जो वक्ष है उसमें से तीन जोड़ी टांगे निकली रहती हैं, दो जोड़ी पंख निकले रहते हैं। वक्ष और उदर पर दस जोड़ा श्वसन रंध्र भी पाए जाते हैं, दस जोड़ा। और नर तथा मादा अलग अलग होते हैं, यानी कि ये एक लिंगी जंतु होते हैं। और नर में एक जोड़ा एनल सरकाई भी पाए जाते हैं। जो नर है इसमें एक जोड़ा एनल सरकाई भी होते हैं। फिर नेक्स्ट है झींगा मछली या प्रॉन। तो यह तालाबों, नदियों, पोखरों में पाई जाती है। जो झींगा मछली है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, इस जंतु का शरीर 25 सेंटीमीटर तक लंबा होता है और शरीर लगभग दो भागों में बटा होता है, सिरोवक्ष और उदर। सिर पर पांच जोड़ी उपांग तथा एक जोड़ी संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं। पांच जोड़ी उपांग हैं और एक जोड़ी संयुक्त नेत्र हैं। वक्ष पर तीन जोड़ी मैक्सिलिपीड तथा पांच जोड़ी टांगे पाई जाती हैं और उदर में छह जोड़ी उपांग होते हैं। शरीर के पिछले सिरे पर एक शंक्वाकार टेल्सन्स पाया जाता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, शंक्वाकार टेल्सस पाया जाता है। रक्त परिसंचरण जो होता है वो ओपन टाइप होता है, खुले प्रकार का होता है। फिर नेक्स्ट जंतु पर आते हैं, क्रेफिश या एस्टकस कहा जाता है। तो इसका सामान्य भाषा में नाम क्रेफिश अथवा कूटक मछली भी कहते हैं। कूटक मछली यह इंग्लैंड व यूरोप में स्वच्छ पानी के तालाबों, झीलों आदि में पाया जाता है। इसका जो शरीर है वो लंबा तथा सिरोवक्ष व उदर में बटा होता है। जो सिरोवक्ष है ये मांसल होता है, मसीला होता है तथा यह कैरापेस द्वारा ढका होता है, कैरापेस के द्वारा ढका होता है। और आपको बता दें कि आगे की ओर कैरापेस राष्ट्रम में निकला होता है। जो राष्ट्रम है, जैसा कि आपको चित्र दिख रहा है, चित्र में दिख रहा है, जो आगे की ओर राष्ट्रम है इसमें निकला होता है। सिरोवक्ष में सिर व वक्ष के बीच एक सर्विकल खांच होती है या सर्विकल ग्रूव होती है और उदर छह खंडों का बटा होता है, छह खंडों का। पीछे की ओर एक टेल्सन होता है, पीछे की ओर एक टेल्सन होता है। शरीर पर 19 जोड़ी उपांग या अपेंडेज पाए जाते हैं, 5 जोड़ी सिर पाए जाते हैं या सिफेलिक, 8 जोड़ी वक्ष या थोरेसिक तथा 6 जोड़ी उदर या उपांग या कह लीजिए एब्डोमिनल होते हैं। श्वसन के लिए 17 जोड़ी क्लोम होते हैं या गिल्स पाए जाते हैं इसमें 17 जोड़ी। वक्ष के अंतिम 5 जोड़ी उपांग चलन पाद होते हैं या वॉकिंग लेग्स होते हैं। प्रथम 3 जोड़ी पाद कीलेट होते हैं, कीलेट, और इनमें से प्रथम जोड़ी सबसे बड़े होते हैं। नर व मादा जन तो अलग अलग होते हैं। अंडे मादा के प्लव पादों से चिपके रहते हैं, जो अंडे होते हैं वो पेलियोपॉड्स से चिपके रहते हैं। क्रेफिश सर्वभक्षी प्राणी होता है, सभी कुछ खा लेता है, जो हर प्रकार के सजीव व निर्जीव कार्बनिक पदार्थों को खा लेता है। फिर नेक्स्ट है केकड़ा या क्रैब, जो कार्सिनस है, इसे सामान्य भाषा में केकड़ा कहते हैं। यह जलवासी आर्थ्रोपोड है, यानी जल में रहता है, जो समुद्र के किनारों पर छिछले पानी होते हैं, पत्थरों के नीचे दबे रहते हैं, रेत या दलदल में भी छिपे रहते हैं। शरीर शिरोवक्ष व उदर में बटा होता है और उदर छोटा होता है, स्थायी रूप से शिरोवक्ष से ढका रहता है और 5 खंडीय सिर तथा 8 खंडीय वक्ष के समेकन से बनता है या 5 खंडीय सिर और 8 खंडीय वक्ष के जुड़ने से बनता है। और इसमें जो शिरोवक्ष होता है, सिफेलोथोरेक्स होता है, इसकी चौड़ाई लंबाई से अधिक होती है और कारापेस से ढका रहता है। सिर में एक जोड़ी सवृंत संयुक्त नेत्र होते हैं, सवृंत यानी वृंत सहित संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं और एक जोड़ी एंटीन्यूल्स, एक जोड़ी एंटीनी होते हैं। वक्ष पर 5 जोड़ी चलन पाद या वॉकिंग लेग्स होते हैं, जिनमें से प्रथम जोड़ी पाद चेलेट होते हैं। नर में 2 जोड़ी तथा मादा में 4 जोड़ी प्लवक होते हैं, प्लवक पाद पाए जाते हैं, पेलियोपॉड्स होते हैं। मादा के जो पेलियोपॉड्स होते हैं, प्लवक पाद होते हैं, वो अंडे से चिपके रहते हैं और उदर पर यूरोपॉड्स अनुपस्थित होते हैं। केकड़ों को अनेक देशों में स्वादिष्ट भोजन के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है सतपदी अथवा कनखजूरा, यानी सामान्य भाषा में इसे कनखजूरा भी कहते हैं। यह रात्रिचर प्राणी होता है और ये पत्थरों, लकड़ी के लट्ठों के नीचे, तहखानों, नालों आदि अंधेरे स्थानों पर पाया जाता है। यह फुर्तीला व तेजी से भागने वाला शिकारी प्राणी है जो कीटों, मकड़ों व स्लग्स का शिकार करता है और शरीर पृष्ठ अधर से चपटा होता है। शरीर पर बहुत सारे खंड पाए जाते हैं। सिर स्पष्ट होता है और इस पर एक जोड़ी एंटेनी होते हैं, यानी सिर पर एक जोड़ी एंटेनी, दो जोड़ी मैक्सिली तथा चार जोड़ी संयुक्त नेत्र या कंपाउंड आई पाए जाते हैं। धड़ के प्रत्येक खंड पर एक जोड़ी बहुखंडी पाद पाए जाते हैं। जितने भी शरीर पर खंड होते हैं, हर एक खंड पर एक जोड़ी बहुखंडी पाद होते हैं, जिनके सिरों पर क्लाज होते हैं, यानी नाखून होते हैं। प्रथम जोड़ी पाद मैक्सिलीपीड्स कहलाते हैं। जो प्रथम जोड़ी पाद होते हैं उनको मैक्सिलीपीड्स कहा जाता है और ये विषैले नखर में रूपांतरित होते हैं या विषैले नाखूनों में रूपांतरित होते हैं। नर व मादा जंतु अलग अलग होते हैं। नर जनन छिद्र या जेनाइटल पोर शरीर के पिछले भाग में स्थित होता है। शरीर चमकीले रंग का होता है। इनके काटने से मनुष्य के शरीर में अत्यधिक पीड़ा होती है। फिर नेक्स्ट है टिड्डी अथवा सिस्टोसर्का। तो यह सुदृढ़ शरीर तथा समूह में रहने वाला कीट है, जिसके जीवन काल में दो प्रावस्थाएं होती हैं। गहरे हरे व धूसर रंग के धब्बों युक्त पीले रंग के शरीर वाली अप्रवासी प्रवस्था और गहरे धूसर रंग के धब्बों युक्त गुलाबी रंग की वाली प्रवासी प्रवस्था होती है। शरीर सिर, वक्ष व उदर में बटा हुआ होता है। सिर पर दो संयुक्त नेत्र, तीन जोड़ी ओसिलाई तथा सरल नेत्र, एक जोड़ी एंटेनी तथा मुखांग होते हैं। वक्ष पर तीन जोड़ी संधित पाद पाए जाते हैं तथा दो जोड़ी पंख होते हैं। प्रथम जोड़ी पंख अपेक्षाकृत मोटे व अपारदर्शी होते हैं, जो टेगमाइना कहलाते हैं। जो प्रथम जोड़ी पंख होते हैं उन्हें टेगमाइना कहा जाता है और द्वितीय जोड़ी पंख झिल्लीनुमा होते हैं। सिर पर लंबे एंटेनी तथा संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं। ये फसलों को बहुत हानि पहुंचाते हैं। फिर नेक्स्ट है बिच्छू। यह एक रात्रिचर प्राणी है जो दिन में पत्थरों के नीचे, कूड़े करकट में, घास फूस में छिपे रहते हैं और रात्रि में बाहर आकर छोटे छोटे जीवों को खाते हैं। इनका शरीर लगभग तीन से आठ सेंटीमीटर लंबा होता है। इनका रंग चमकदार काला व गहरा भूरा होता है और पृष्ठ तल का जो रंग है वो अधिक गाढ़ा, जबकि अधर तल का जो रंग होता है वो हल्का होता है। शरीर खंड युक्त होता है तथा सिर वक्ष और उदर में बटा होता है। इनमें श्वसन बुक लंग्स के द्वारा होता है। बिच्छू की पूंछ में विष ग्रंथि पाई जाती है, जिसके द्वारा शिकार को घायल करते हैं। बिच्छू एक लिंगी अथवा यूनिसेक्सुअल जरायुज मादा पूर्ण विकसित शिशुओं को जन्म देती है। जरायुज का मतलब ही होता है कि बच्चे को जन्म देना, अंडे को नहीं, बच्चे को जन्म देना। वाइविपरस का मतलब यही होता है। और कभी-कभी मनुष्य को बिच्छू डंक मार देती है, जिससे भयानक पीड़ा होती है। अतः बिच्छू से हमेशा सावधान रहना चाहिए।
इस संघ के मोस्ट इंपॉर्टेंट जंतुओं की मॉर्फोलॉजी नेक्स्ट वीडियो में समझाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।